सबसे ज्यादा फेमस मसाला जिसके बहुत फाइदे है वो है केसर लेकिन हम सबी केसर के सारे प्रॉफित से अवेर नहीं है जो हम आपको आज बताएंगे और हमारे इस पोस्ट में उन सबी को शामिल भी किया है केसर विदेशी फूल कोर का सेटवेस से प्राप्त होता है जो एशिया और यॉरप में एस्टाबलिस्ट है और इंडिया में बहुत लाज़केर पर पाया जाता है ये इसलिए महेंगा है क्योंकि एक ग्राम केसर पाने के लिए बहुत साले फूलों का इस्तमाल होता है और वो सब हाथ से किया जाता है आई अब देखते है कि केसर आपके स्किन को क्या लाब दे सकता है पर दोस्तों अब शुरू करने से पहले हमारे चानल से लीटिस्ट अपडेट पाने के लिए हमारी चानल आजकाई गुलू को सब्सक्राइब करना ना भूले आपके स्किन पर ग्लो लाता है आप एक ग्लास दूद में केसर के कुछ मात्रा मिलाने से आप एक चमकता हुआ रंग भी पार सकते है प्रेगनिंट मा को अकसर दूद और केसर दिया जाता है ताकि गर्ब में पल रहे बेबी को गोरा और चमकता हुआ रंग मिल सके नहाने के वक्त गरम पानी में केसर मिलाया जा सकता है इसे 20 मिनिट तक पानी में भीगने दे फिर अपने नहाने के लिए इस पानी का उप्योग करे यह पूरी तरीके से आपके रंग को निखार देगा एकने और ब्लेमिशिस का इलाज करने में मदद करता है केसर के एंटी फंगल क्वालिटी इसे एकने ब्लेमिशिस और ब्लेक हिट्स की ट्रीटमें में मदद करते है 5-6 बेजिल लीज को 10-12 सेफरिन में मिक्स करके उसका पेस्ट फेस फर लगा ले और फिर 10-15 मिनिट के बाद अपने फेस को दो ले इसे एकने और पिंबल से चुटकारा पाने में मदद मिलेगा तुलसी के पत्ते एकने और पिंबल्स पैदा करने वाले बैक्तिरिया को खतम कर सकते है डल स्किन का इलाज करता है एक चमच पानी में केसर के 2-3 स्टेम्स को रात पर रखे अखली सुबा तक पानी का रंग पीला हो जाएगा फिर केसर के पानी में एक चमच दूद, 2-3 बूंद नारियल का तेल और थोड़ी सी चीनी मिला दे और इसे अपने फेस पर लगाए और इसे 15 मिनिट तक सूखने दे और फिर अपना फेस धो दे ये मास्क अपने डल फेस के साथ साथ ब्लेक हेट को भी मिटा सकता है केसर आपके स्किन को ब्राइट टोन देने में मदद करता है बस आपको केसर के फूलों को गुलाब जल में बिगोना है और स्क्रब करने के बाद इसे अपने फेस पर लगाना है Wounds और Spots ठीक करता है केसर Wounds Treatment के गुन रखता है जो घाव भरने और Shining Skin के लिए धाग दबो को दूर करने के लिए जाना जाता है इसका पेस्ट लगाने से आपके घाव जली भर जाते है और कोई Side Effects भी नहीं होता तो ये ती सैफरेंस से जुड़ी कुछ इंट्रेस्टिंग बात है जो आपके स्किन पर ग्लो तो लाता ही है बल्कि ट्रीटमेंट में भी हल्पफुल होता है तो दोस्तों अगर आपके पास इससे जुड़ी और भी कुछ जानकारी है तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखे और अगर आपको यह हमारा वीडियो पासंद आया होगा तो इसे लाइक, शेर और कमेंट ज़रूर करें तो अगले वीडियो तक के लिए अलविदा दोस्तों धन्यवार लिए